Hello everyone, welcome to my channel. आज की video में मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ my favourite makeup product which is lipstick. और ये lipstick जो है ये होने वाली है मैट फॉर्म में, वो भी बिना किसी Foundation को मिक्स करे। तो आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें Foundation की हेल्प से हम Matte Lipstick बनाते हैं, बट इस video में मैं Foundation को मिक्स नहीं करूँगी। तो ऐसे कौन से प्रोडक्ट हम यूज़ करेंगे जिसके थ्रू हम इसे मैट बनाएंगे, उसके लिए आपको video को पूरा ज़रूर देखना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है Vaseline. इसकी क्वांटिटी आपको लेनी है 1 टीस्पून। आप कोई भी diy makeup product बनाएं या फिर skin care product बनाएं तो एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखा करिए, प्रॉपर हाइजीन का ध्यान रखा करिए और जो भी आप यूटेंसिल या फिर आप कंटेनर यूज़ कर रहे हैं वो एकदम क्लीन होने चाहिए। ठीक, अब इसमें हम मिक्स करेंगे नेक्स्ट विटामिन ई का एक कैप्सूल लेना है आपको और उसके ऑयल को इसमें मिक्स कर देना है। ये आपके लिप्स को मॉइस्चराइज़ करेगा और उसकी पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को दूर करेगा। इसके बाद कलर के लिए फूड कलर ले रही हूँ मैं। अगर आपके पास कोई कॉस्मेटिक कलर हो तो आप वो भी ले सकते हैं। आपने तीनों इंग्रेडिएंट को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी आपको दिख रहा होगा कि ये थोड़ा सा क्रीमी फॉर्म में है, तो इसे मैट बनाने के लिए आपको लेना है या तो कोई फेस पाउडर जिसे आप वाइटोन ले सकते हो, या फिर आपको लेना है कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर जो भी आपके पास अवेलेबल हो। इन दोनों में से आपको कोई सा भी मिक्स कर देना है और धीरे-धीरे करके, मतलब थोड़ा-थोड़ा सा क्वांटिटी आपको लेना है और आपको इसे मिक्स करते रहना है। तब तक आपको मिक्स करना है जब तक कि आपका जो lipstick है वो मैट फॉर्म में ना आ जाए। मतलब धीरे-धीरे करके जैसे आप मिक्स करते रहोगे तो ये लास्ट में आके कुछ इस टाइप से बन जाएगा कि आपको ये मैट फॉर्म में दिखने लगेगा। ठीक है, जब आपका ऐसा कंसिस्टेंसी में आ जाए तो फिर आप इसे किसी भी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और कलर की बात करें तो आप अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम रख सकते हैं। कंटेनर की बात करें तो ये मेरा विक्स का पुराना कंटेनर था जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी, तो उसको फिर मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया और इसमें अपनी lipstick को स्टोर कर लिया। तो अगर आपके पास भी इस टाइप से कुछ है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं और अपना कुछ बढ़िया सा प्रोडक्ट बना के उसमें स्टोर कर सकते हैं। तो थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है मैंने इसे ताकि ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। तो अभी मैं आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ अपने लिप्स पे, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये लिप्स पे कितना स्मूथली अप्लाई हो रहा है और इसके साथ साथ ये होने वाला है आपका waterproof and transfer proof भी। कैमरे में ये थोड़ा सा आपको ग्लॉसी फॉर्म में लग रहा होगा, बट नहीं, रियल में ये आपका प्योर मैट फॉर्म में आएगा। तो I hope आपको ये video अच्छा लगा हो। अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं आप, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना फीडबैक ज़रूर दिया करिए। कोई भी video मैं बनाती हूँ तो उसमें मुझे ये ज़रूर बताया करिए कि आपको video कैसा लगा और आप किस तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much for watching.